नमस्ते छात्रों, आज हम हिंदी सुलभ भारती कक्षा पाँचवीं की एक सुंदर सी कहानी देखने वाले हैं, भाई भाई का प्रेम। क्या देखने वाले छात्रों? तो भाई भाई का प्रेम। इसके पहले भी हमने ये जो सुंदर सी कहानी देखते समय दो भाइयों के जो का जो प्रेम है, जैसे कि इस पाठ में दो भाई के प्रेम की जो कहानी है, वह सचमुच भाइयों में ऐसी ही प्रेम या ऐसा ही प्रेम होना चाहिए छात्रों। यही यह सुंदर से कहानी द्वारा आपको एक सुंदर सा संदेश यहाँ पर दिया गया है छात्रों। तो कल हम कहाँ तक पहुँचे थे छात्रों? तो कब कल हमने मनोहरपुर नाम का एक सुंदर सा गांव था, वो सारी की सारी बातें हमने देखी थी। लेकिन हम सबसे पहले यह कहानियों में आने वाले जो शब्दार्थ है, वो शब्दार्थ के बारे में देखेंगे। तो देखिए छात्रों, हम देख रहे हैं हिंदी सुलभ भारती कक्षा पाँचवीं की सुंदर सी कहानी, भाई भाई का प्रेम। क्या देख रहे हैं छात्रों? भाई भाई का प्रेम। तो देखिए सबसे पहले शब्दार्थ देखिए, उपजाऊ। उपजाऊ यानी जो कि आपको तो पता ही है, उपजाऊ यानी अधिक अनाज पैदा करने वाली जो ज़मीन है उसे उपजाऊ कहते हैं। उसके बाद देखिए अधिकांश। अधिकांश यानी अधिकतम हिस्सा भी हम जो अधिकतम हिस्सा आप कह सकते हो उसे। उसके बाद देखिए भलाई, अच्छाई, अच्छा हित, ऐसा भी आप उसे कह सकते हो। उसके बाद देखिए खलिहान यानी वह जगह जहाँ किसान अपनी फसल काट कर वहाँ पर रखता है, वह जगह। उसके बाद देखिए गृहस्थी, घरेलू सामग्री हो या घर का कामकाज हो। उसके बाद देखिए सहायता यानी मदद। गठरी आप सिर पर लेते हो ना छात्रों, जो कि लकड़ियों की गठरी हो या अनाज की गठरी हो, तो गठरी यानी कपड़े में गांठ लगाकर बांधा हुआ सामान। उसके बाद ढेर यानी बहुत सारा अनाज छात्रों। भाव विभोर, भावना में खोया हुआ, भाव विभोर यानी भावनाओं में खोया हुआ। तो छात्रों, हिंदी सुलभ भारती कक्षा पाँचवीं की सुंदर सी कहानी आज देखेंगे, भाई भाई का प्रेम। तो देखिए छात्रों, हम कहाँ तक पहुँचे थे? हम मनोहरपुर गांव में पहुँचे थे। एक सुंदर सा गांव था, वह गांव की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी, ये भी हमने देखा। गांव के अधिकांश यानी बहुत से जो लोग हैं वह वहाँ पर क्या किया करते थे? तो खेती किया करते थे, क्योंकि वहाँ की ज़मीन कैसी थी? उपजाऊ थी।
इसी मनोहरपुर में दो भाई रहते थे। कितने भाई रहते थे? दो भाई रहते थे। दोनों के दोनों कौन थे? किसान थे। दोनों के दोनों किसान थे। उनके घर अलग अलग थे, पर वह दोनों के बीच में बड़ा प्रेम था, बड़ा लगाव था, बड़ा जो कि वह दोनों भाई उनके घर अलग क्यों ना हो, लेकिन दोनों के बीच में बड़ा सा प्रेम था। दोनों भाई हमेशा एक दूसरे की भलाई के बारे में ही सोचा करते थे। दोनों की दोनों भाई एक दूसरे की भलाई की बात ही सोचा करते थे। तो देखिए, यहाँ तक कल के वीडियो में हमने देखा। आज अगला पैराग्राफ देखेंगे। आज छात्रों, आपको पेज नंबर उनतीस निकालना है। उनतीस पर पहुँचे हम छात्रों, और उनतीस पर जो पैराग्राफ है अगला वह देखेंगे आज। देखिए, इस वर्ष पूरे गांव में फसल अच्छी हुई थी। इस साल जो फसल है वह अच्छी हुई थी और कटाई भी हो चुकी थी। जो आने वाला जो अनाज है, जब आप बी लग बी बोकर, आपको तो पता ही है, जब फसल जब आती है तो उसे सबसे पहले क्या किया जाता है, उसे काटा जाता है। और उसी प्रकार इस गांव में सब तरफ फसल अच्छी हुई थी, उसे काटा भी गया था वो फसल को। और वह फसल काट कर कहाँ रखी गई? खलिहान में सबके अनाज के ढेर लगा लगे गए थे। देखिए, गांव के सारे के सारी कटाई हो चुकी थी फसल की, और वह कटाई होने के बाद उसे कहाँ ला उसके ढेर लगाए गए। कहाँ पर? खलिहान में सबके अनाज के ढेर वहाँ पर लगाए गए। और फिर एक दिन रात में बड़ा भाई लेटे लेटे सोचने लगा, मेरे दो बच्चे हैं। क्या सोचने लगा बड़ा भैया? कितने भाई है मनोहरपुर में? दो भाई, एक छोटा और एक बड़ा। दोनों के घर अलग अलग थे। जो कि मनोहर मनोहरपुर जो गाँव थी उपजाऊ थी, वहाँ के अधिकांश लोग क्या करते थे तो खेती करते थे। और तभी ये जो बड़ा भाई है, एक दिन जो रात का समय था और सोते सोते वो सोचने लगा, मेरे दो बच्चे हैं। बड़े भाई के कितने बच्चे? दो बच्चे हैं। और वे गृहस्थी में मेरी कुछ ना कुछ मदद करते ही है। गृहस्थी में यानी मेरे हाथ वो बटाते हैं। कौन? मेरे दोनों के दोनों बेटे मेरे कामकाज में वो हाथ बटाते हैं, मदद करते हैं। मेरे छोटे भाई के बाल बच्चे नहीं हैं। मेरा जो छोटा भाई है, मुझे दो बच्चे हैं, लेकिन मेरा जो छोटा मेरा भाई है, वो भाइयों के जो कोई भी बाल बच्चे नहीं हैं और उसे सारा का सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है। कौन सोचने लगा? बड़ा भाई। कब? सोते सोते, शाम का जो समय था और शाम के समय में वो सोते सोते सोचने लगा कि मेरे दो बे बेटे हैं और वह गृहस्थी में मेरे घर के घर का हो या खेती का जो कामकाज है, वो कामकाज में मेरी मदद करते हैं, लेकिन मेरा जो छोटा भाई है उसे कोई बाल बच्चे भी नहीं है और उसे सारा का सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है।
इसीलिए मुझे उसकी सहायता कर, करनी चाहिए। इसीलिए बड़ा भाई सोचने लगा शाम को रात के सोते सोते कि क्यों ना मैं मेरे छोटे भाई की मदद कर लूँ, सहायता कर लूँ। सहायता यानी मदद। तो देखिए, क्यों ना मैं मेरे भाई की सहायता कर लूँ, मदद कर लूँ। वह सोचकर वह उठा और खलिहान में गया। देखिए, वो सोचते सोचते वहाँ पर, वहाँ से उठा और सीधा कहाँ पहुँचा? जहाँ पर फसल की जो कटाई हो चुकी थी और सारी की सारी फसल खलिहान में एक जगह उसका ढेर लगाई गई फसल की, वहाँ पर बड़ा भाई पहुँचा। कौन पहुँचा? बड़ा भाई। तभी उसी समय खलिहान में अपने अनाज के ढेर से उसने दस गठरिया अनाज बांधी। गठरिया यानी मैंने पहले ही कहा था, अनाज की गठरिया, जो कि आप कपड़ों में हो या डोर के सहायता से हो, वह बड़ा भाई वहाँ से उठा, सीधा खलिहान में पहुँचा। और खलिहान में, खलिहान यानी क्या? तो फसल काट कर जहाँ पर रखी जाती है, जहाँ पर ढेर लगाई जाती है फसल की, उसे हम क्या कहते हैं? खलिहान कहते हैं छात्रों। तो वह खलिहान में पहुँचा बड़ा भाई और जहाँ पर ढेर लगा था वह ढेर से उसने दस गठरिया अनाज बांधा। कितनी गठरिया? आपको सवाल पूछा जा सकता है छात्रों, क्या बड़े भाई ने खलिहान में से कितनी गठरिया निकाली? तो कितनी? तो दस गठरिया निकाली। तो सबसे पहले वो दस गठरिया उसने निकाली अनाज की, उसे बाँध लिया और उनमें से एक गठरी सिर पर रखकर छोटे भाई के ढेर की ओर बढ़ा। देखिए, उनमें से एक गठरी सिर पर रखकर छोटे भाई के ढेर, क्योंकि आपको तो पता ही है भाई भाई सगे भाई है, तो दोनों की खेती भी जो कि नज़दीकी होती है, उनके दोनों के दोनों भाइयों के ढेर भी नज़दीकी हो नज़दीकी हो गए। तो उसने वह दस गठरियाँ बांधी और वह गठरी अपने सिर पर रखकर छोटे भाई की खलिहान की तरफ कौन निकला? बड़ा भाई ढेर की ओर बढ़ चुका था। ठीक उसी समय छात्रों, ठीक उसी समय क्या होता है देखिए, जब बड़ा भाई छोटे भाई के बारे में सोच रहा था, उसी समय जो छोटा भाई भी अपने बड़े भाई के बारे में किस प्रकार सोचता है देखिए। ठीक उसी समय छोटा भाई भी अपने घर में बेटा सोच रहा था, मैं जवान हूँ, जितना चाहे उतना काम कर सकता हूँ, जहाँ चाहे चाहूँ। देखिए छात्रों, छोटा भाई क्या कर रहा था? ठीक जिस प्रकार बड़ा भाई सोच रहा था, उसी प्रकार छोटा भाई भी क्या सोचने लगा कि ठीक उसी समय छोटा भाई ने अपने घर के घर में ही बैठे बैठे वो सोचने लगा, मैं जवान हूँ, जितना चाहे उतना भी काम कर सकता हूँ, जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ, किसी कारणवश यदि खेती में फ़ायदा नहीं हुआ तो कोई दूसरा काम भी कर लूँगा, हमारा खर्च कम है, लेकिन मेरे बड़े भाई तो बाल बच्चे वाले हैं। देखिए, जब क्या कहने लगा, घर में बैठे बैठे छोटा भाई भी सोचने लगा बड़े भाई के बारे में, मैं फ़िलहाल जवान हूँ, मैं जहाँ चाहे जा सकता हूँ, किसी भी कारणवश यदि खेत में कभी फ़ायदा नहीं हुआ तो कहीं पर भी मैं दूसरी जगह भी काम कर लूँगा, लेकिन और मेरे जो खर्च है वो खर्च भी कम है, लेकिन मेरा जो बड़ा भाई है वो बड़े भाई तो बाल बच्चे वाला है, दो बेटे हैं उनको, उनका परिवार है, मेरे से ही ज़्यादा बड़ा परिवार है उनका। ऐसा कौन सोचने लगा? छोटा भाई घर में बैठे बैठे। और बड़ा भाई कब सोच रहा था? रात के जो समय था वह रात के समय में वह सोते सोते वह सोच रहा था छोटे भाई के बारे में। और छोटा भाई क्या सोचने लगा कि मेरा जो बड़ा भाई है उसे दो बेटे हैं, मैं ऐसा सोचे खेत में कभी फ़ायदा नहीं हुआ तो मैं कहीं पर भी काम, दूसरा भी काम कर सकता हूँ, लेकिन मेरा जो बड़ा भाई है वो बड़े भाई के खर्चे भी ज़्यादा है, मेरे खर्चे कम हैं, इसीलिए वो मेरा जो बड़ा भाई है वो बाल बच्चे वाला है, इसलिए मुझे मेरे बड़े भाई की सहायता करना अवश्य है। तभी क्या होता है देखिए, घर घर गृहस्थी के खर्च अधिक है, क्योंकि बड़े भाई के, क्योंकि परिवार बड़ा है तो वहाँ घर के जो कामकाज के लिए लगने वाला जो पैसा भी है वो भी कैसा होगा छात्रों, तो ज़्यादा ही होगा, इसीलिए मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए। और वह भी उठा और खलिहान में गया। देखिए, तब उसने सोचा मेरे बड़े भाई के खर्च भी अधिक है, इसलिए मेरे बड़े भाई की सहायता करना या उनकी मदद करना मुझे आवश्यक है। तभी वह अपने घर से उठता है और सीधा कहाँ पहुँचता है छात्रों, तो खलिहान में जाकर पहुँचता है। और आपको पता है जो बड़े भाई ने क्या किया, उसकी जो खलिहान में से दस गठरियाँ बांधकर वह किसकी ओर निकल पड़ा कि अपने बड़े छोटे भाई की तरफ। अब छोटा भाई क्या करता है देखिए, खलिहान में अपने अनाज के ढेर में से उसने भी दस गठरियाँ अनाज बांधी। देखिए, जिस प्रकार बड़े भाई ने दस गठरियाँ अनाज बांधी, उसी प्रकार छोटे भाई ने भी अपने खलिहान में से दस गठरियाँ निकाली और उसे बाँध ली और उनमें से एक गठरी सिर पर उठाकर बड़े भाई के ढेर की ओर बढ़ा। देखिए, छोटा भाई बड़े भाई की तरफ, खलिहान की तरफ, ढेर की तरफ जा रहा था गठरिया लेकर, और बड़ा भाई छोटे भाई की तरफ गठरिया लेकर जा रहा था। तो छात्रों, ये पैराग्राफ तक तक ही आज रुकेंगे। अगला पैराग्राफ जो है वह कल के वीडियो में हम देखेंगे। आज तक के लिए यहीं पर रुकेंगे छात्रों। Thank you.